Hello everyone, welcome back to my channel future study. तो गाइस, इस वीडियो में हम fourth semester and six semester और Annual Mode स्टूडेंट के जो एग्ज़ाम फॉर्म के रिकॉर्डिंग बात करने जा रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट को एग्ज़ाम फॉर्म को लेकर काफ़ी टेंशन हो रही है, तो इस वीडियो में हम आपको क्लियर करेंगे जो भी आपके एग्ज़ाम फॉर्म को लेकर डाउट है। तो सबसे पहले जो फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट थे, तो उनके जो एग्ज़ाम फॉर्म है या आप रजिस्ट्रेशन कह सकते हैं, तो उनको जब थर्ड सेमेस्टर के आपने एडमिशन लिया था थर्ड सेमेस्टर का, उसके साथ ही आपने फोर्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लिए होंगे। तो ये तो आपको फिर फोर्थ सेमेस्टर का जब आपने सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिया है तो आपको कोई भी एग्जामिनेशन फॉर्म अलग से नहीं भरनी है, कोई भी एक्स्ट्रा फीस नहीं देनी है, अब आपको डायरेक्ट ही एग्ज़ाम देने होंगे, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे भी है जो आपको थर्ड सेमेस्टर के जो सब्जेक्ट सेलेक्ट किए थे उसके साथ फोर्थ सेमेस्टर के नहीं किए हैं, तो उन स्टूडेंट को क्या करना है? तो जो स्टूडेंट ने नहीं किया है तो आपको पंद्रह अप्रैल तक वेट करना है कि आपके डैशबोर्ड में ऑप्शन आ जाएगा फोर्थ सेमेस्टर का सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का। अगर आपके पास नहीं आता है पंद्रह अप्रैल तक, तो उसके बाद आपको एस ओ एल कैंपस जाना है और एस ओ एल कैंपस जाके अपने सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और ऐड कराना है, ठीक है। तो पंद्रह अप्रैल तक पहले वेट कीजिए और नहीं आता है तो एस ओ एल कैंपस विजिट कीजिए और अपने सब्जेक्ट ऐड कराइए फोर्थ सेमेस्टर के जो भी आपको चाहिए। तो फोर्थ अगर फोर्थ सेमेस्टर स्टूडेंट के किसी सब्जेक्ट में सेकंड सेमेस्टर में जो बैक है ई आर आया है तो उनको अपने पेपर देने तो एडिट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा, तो हो सकता है आने वाले टाइम में आपके डैशबोर्ड में एडिट करने का ऑप्शन आ जाए। अगर एडिट करने का ऑप्शन नहीं आएगा तो इस रीजन में भी आपको एस ओ एल कैंपस जाके अपने सब्जेक्ट को ऐड कराना है, जिस भी सब्जेक्ट में आपके ई आर या कम नंबर आए हैं तो। तो ये फोर्थ सेमेस्टर के तो डाउट क्लियर हो गए। अगर कोई भी फोर्थ सेमेस्टर के अकॉर्डिंग डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं। और रही बात जो सिक्स सेमेस्टर स्टूडेंट के, तो जो सिक्स सेमेस्टर के तो आपको पता है कि जो आपके एग्जाम फॉर्म फिल हो रहे हैं उसमें आपको ओनली अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, इसके अलावा ना ही आपको फीस पे करनी है ना ही कुछ और करना है। ये लिंक देख सकते हैं आप, इस पर ओपन करेंगे तो ये आपके डायरेक्ट ही स्टूडेंट डैशबोर्ड में ओपन होगा। और यहाँ से नहीं तो आप यहाँ से ये जो नीचे कंटिन्यू करेंगे वेबसाइट, तो यहाँ से भी आप अपना डैशबोर्ड में लॉगिन करके आईडी और बारकोड से अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं और इसकी कोई भी फीस नहीं लग रही है। और इसी को आप रजिस्ट्रेशन भी कह सकते हैं, एग्जाम फॉर्म भी कह सकते हैं, सब कुछ इसी को करना है, आपको ओनली अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, फिर इसके बाद आपको पेपर देना है, ठीक है। और रही बात की लास्ट डेट क्या है एडमिशन की, तो ट्वेंटी फाइव लास्ट डेट है, ट्वेंटी फाइव अप्रैल।
उससे पहले अपना एडमिशन का ले लीजिएगा और अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर कोई स्टूडेंट ने सिक्स सेमेस्टर में गलत सब्जेक्ट चूज़ कर लिया या आपको चेंज कराना है, वो आपको सब्जेक्ट नहीं लेना, उस रीजन में क्या करें, तो उसमें आपको वेट करना हो सकता है कि पंद्रह से पहले आपके जो एडिट करने का ऑप्शन आ जाए अपने सब्जेक्ट को चेंज करने का। अगर एडिट करने का ऑप्शन नहीं आता है, जहाँ तक है कि एस वाले आपको एडिट करने का ऑप्शन देंगे, अगर नहीं आता है तो उस रीजन में आपको एसोल कैंपस विजिट करना है और आपको वहाँ से अपने सब्जेक्ट चेंज कराने होंगे और एडिट कराने होंगे। और फोर या सिक्स सेमेस्टर में किसी सब्जेक्ट में ई आर आया है जो थर्ड सेमेस्टर में स्टूडेंट है तो उससे भी एसोल कैंपस जाकर अपने सब्जेक्ट ऐड कराने होंगे। पंद्रह के बाद जाइएगा, उससे पहले आप वेट कर सकते हैं, हो सकता है तो एसोल की वेबसाइट पर एडिट करने का ऑप्शन आ जाए। और जो Annual Mode के स्टूडेंट है तो आपको भी अपना फॉर्म फिल कर देना है। अगर आपने पहले फॉर्म फिल कर चुके हैं तो आपको कोई भी अलग से एक्स्ट्रा फॉर्म फिल नहीं करना है। और ये ऊपर देख सकते हैं, इस नोटिस में भी आपको बताया गया, इस नोटिस को डाउनलोड करेंगे तो Annual Mode के स्टूडेंट वही फॉर्म फिल करेंगे जो पाँच ईयर से पहले ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकें। जैसे मान लीजिए आपने 2018 में एडमिशन लिया है तो आप तेईस तक पाँच ईयर में कंप्लीट कर सकते हैं। तो अपना देख लीजिएगा, अगर आपके फाइव ईयर में ग्रेजुएशन कंप्लीट होते हैं तो ही फॉर्म फिल कीजिएगा। आप अपने यहाँ से क्लिक करके नोटिस ये देख सकते हैं और स्टूडेंट डैशबोर्ड में देखिए आपके फॉर्म फिल करने का ऑप्शन आ रहा होगा। अगर आपने पहले फॉर्म फिल कर चुके हैं तो आपको कोई भी अलग से एक्स्ट्रा फॉर्म फिल नहीं करना है गाइस, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट बोल रहे हैं कि हमारे पास जो ये मैसेज आ रहा है तो क्या हमें फिर से फॉर्म अपने फिल करने होंगे, तो जो आपको फिर से कोई भी एक्स्ट्रा फॉर्म फिल नहीं करना है, ओनली आपको एक ही करना है जो अपने सिक्स सेमेस्टर को सब्जेक्ट सेलेक्ट करने और, और Annual Mode स्टूडेंट को भी अपने जो एडमिशन लेना है फीस पे करके अगर कर लिया है तो कोई भी नहीं करना। और इसमें एक बात और बताई गई इस मैसेज के अंदर कि जो आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म, तो इससे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, तो क्या हमारे ऑनलाइन पेपर हो रहे हैं, तो ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं या ऑनलाइन पेपर नहीं हो रहे, जो आपके पेपर है ऑफलाइन ही होने वाले हैं, ठीक है, ऑफलाइन ही पेपर होंगे आपके, तो इसमें कोई भी किसी स्टूडेंट को कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आपके मई जून के पेपर ऑफलाइन होंगे और आपने फॉर्म फिल कर दीजिए। अगर कोई भी सब्जेक्ट गलत सेलेक्ट कर लिया तो आप वेट कीजिए, अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा पंद्रह अप्रैल से पहले। अगर नहीं आता है तो एसओएल कैंपस विजिट कीजिए। और लास्ट डेट एडमिशन के ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव अप्रैल है, ठीक है। तो इस वीडियो में यही सब इंक्वायरी थी और बाकी आप टेलीग्राम WhatsApp Group ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से जरूर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.